Hello everyone, welcome to my YouTube channel. मेरे पास एक सवाल आया कि समरान भाई, दो टाइप के कंप्यूटर होते हैं, एक होता है 32 bit operating system, एक होता है 64 bit operating system. इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है? तो आज हम इसके बारे में बात करने वाले हैं कि 32 bit operating system और 64 bit operating system, ये दोनों क्या चीज़ें हैं, इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है। तो चलिए इस बारे में बात करते हैं कि इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है। तो सबसे पहले तो ये बात करते हैं कि 32 bit operating system और 64 bit operating system, इसका मतलब क्या है। तो देखिए जी, ये जो होता है ये आर्किटेक्चर होता है, ये टाइप होती है प्रोसेसिंग की, जिसे हम सीपीयू कहते हैं। बेसिकली क्या है, लोग क्या करते हैं कि पूरे बॉक्स को जो होता है उसे कहते हैं सीपीयू। ये बिल्कुल गलत है। जो सीपीयू वो होता है जो आप कंप्यूटर में एक छोटी सी चिप लगी होती है, उसको कहते हैं सीपीयू। ओके, और देखें आप ये ये लोग सोचते हैं कि हम 32 bit से 64 bit operating system में खुद जा सकते हैं, बिल्कुल भी नहीं। देखें 64 bit operating system की ज़रूरत क्यों पड़ती है? वो इसलिए पड़ती है कि 32 bit operating system में कुछ लिमिटेशंस हैं, और वो लिमिटेशन ये है कि आप उसमें फोर जी बी से अप की रैम नहीं यूज़ कर सकते। यानी इसका मतलब ये है कि ऑफिसेज में कुछ काम जो होते हैं मल्टीटास्किंग करनी पड़ती है, काफ़ी ज़्यादा हाई लेवल के सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करने पड़ते हैं जिसको चार जी बी से ऊपर की रैम रिक्वायर्ड होती है। तो इसलिए 64 bit operating system में जाना पड़ता है। देखें जिस जिस तरह टेक्नोलॉजी जो है वो एडवांस हो रही है, क्या हो रहा है कि कंप्यूटर के बिट्स ज़्यादा हो रहे हैं। जब कंप्यूटर आया तब 16 बिट जो थी वो स्पीड थी, प्रोसेसिंग थी वो थी, फिर आया 32 bit और अब 64 bit. बेसिकली देखें 32 bit operating system जो है उसकी एड्रेसेस और कंप्यूटेशनल स्पीड जो है वो कम है as compare to the version of 64 bit. इस यानी ये कह सकते हैं कि 32 bit operating system जो है वो स्लो होता है, उसकी जो रैम की स्पीड है यानी जो प्रोसेसिंग स्पीड है वो as compare to 64 bit operating system वो कम है। आपने देखा होगा कि दोनों के लिए अलग टाइप की विंडोज़ होती है। जैसे कि 64 bit operating system में x64 bit जो विंडो है वो ही इस्तेमाल होती है, और जो 32 bit है उसके अंदर x86 जो है वो विंडो इस्तेमाल होती है। आप ऐसा नहीं कर सकते कि आप 32 bit वाली विंडो जो है वो 64 bit में कर दें या 64 bit वाली जो विंडो है वो 32 में कर दें।
तो बात करते हैं कि मैंने ये लिमिटेशन तो बता दी कि आप 32 bit के अंदर सिर्फ चार जी बी तक की रैम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बात करते हैं कि आप 64 bit में कितनी रैम इस्तेमाल कर सकते हो। तो 64 bit के अंदर आप 2 टेराबाइट तक की रैम इस्तेमाल कर सकते हो। जी हाँ, 2 टेराबाइट तक की रैम इस्तेमाल कर सकते हो। यानी ये कह सकते हैं कि मॉडर्न टेक्नोलॉजी की अगर सबसे बड़ी जो बिट रेट है वो है 64 bit. तो उम्मीद है इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ नॉलेज तो ज़रूर हासिल हुआ होगा और आपका जो पॉइंट था, जो डाउट था वो क्लियर ज़रूर हो गया होगा कि इन दोनों में क्या फ़र्क है, ये होता क्या है बिट। ये एक टाइप है, ये एक आर्किटेक्चर है कंप्यूटर का जो कि मेमोरी एड्रेसेस और कंप्यूटेशनल स्पीड पर डिपेंड करता है। यानी जो आपके कंप्यूटर की जो स्पीड है वो इस पर ही है कि आपके जो बिट रेट है आपके कंप्यूटर का वो क्या है। तो अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। फिर मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ। Thank you so much.